तो दोस्तों आप सबका एक बार फिर स्वागते हमाई इस नई वीडियो में आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे नवरात्री क्यों मनाया जाता है और क्या है मादुर्गा से जुड़ी मानेत है तो दोस्तों विडियो को पूरा समझने के लिए वीडियो को अंतर जरू बने रहे दोस्तों एक बार की बात है, जब महिशासुर नामक दानों एक जंगल में व्रह्मा जी के लिए कड़ी तपस्या कर रहा था दिन महावर्ष बीद गए मैसा सुर अपनी कड़ी तपस्या में मगन रहा एक दिन उसकी इस कड़ी तपस्या को देखकर ब्रह्मा जी प्रकट हो गए और कहें कि हे पुत्र मैं तुम्हारी तपस्या से बहुत ही प्रसन हो गया हूँ मांगो क्या वर्ष चाते हो तबी मैसा सुर ने कहा हे ब्रह्मा देव मुझे इच्छा मित्यू का वर्दान चाहिए ये सुन ब्रह्मा जी बोले कि नहीं ये नहीं हो सकता जो भी मनिश्य इस धर्ती पर जन्मा है उसकी मित्यू निश्चित है तुम इच्छा मित्यू को छोड कर कोई और वर मांगो मैं औश्य दूंगा तभी महिसा सूर ने कहा कि हे गुरुवर तब मुझे कोई ऐसा वर दीजिए जिससे मुझे कोई देव कोई पुरुष नहीं मार सकता और मेरी मित्ती हो तो किसी स्त्री के हाथों हो ये सुन ब्रह्म देव ने महिसा सूर को ये उसने सभी देवताओं को पराजित कर दिया और देव लोग पर कबजा कर सभी देवताओं को मारने लगा सभी देवता भैवित हो गए और ब्रह्म जी महादेव और भगवान विष्णु के पास जा पहुचे और उनसे सायता मांगने लगे तब ही ब्रह्म देव ने इसका उपाय बताते हुए कहा कि मैसा सुर को यह वर्दान है कि ना तो उसे कोई देव मार सकता है और ना ही कोई मनुश्या इसका उपाय बताते हुए कहा कि मैसा सुर को यह वर्दान है कि ना तो उसे कोई देव मार सकता है और ना कोई मनुश्या मैसा सुर का वद किसी कुवारी कन्या के हाथों से ही हो सकता है ब्रह्मा जी की ये बात सुन सबी देवताओं ने मिलकर एक जगा अपने तेजस को किल्दित कर एक कन्या का निर्मान किया जिसे देवी दुर्गा नाम दिया गया फिर मादुर्गा ने třृदेव का अशिरोद लेकर माईसासुर को ललकारा और माईसासुर मादुर्गा पर मुहित हो गया और मादुर्गा से विवा करने का प्रस्ताओं उनके सामने रखा तब ही मादुर्गा ने माईसासुर का ये प्रस्ताओं स्विकार किया परन्तु मादुर्गा ने एक शर्थ रखी कि विवास से पहले तुम्हें मेरे साथ युद करना होगा तभी मैसासुर युद के लिए तैयार हो गया और दोनों में युद शुरू हुआ युद पूरे नौ दिन चला उसके बाद मादुर्गा ने मैसासुर का वद कर दिया तभी से मादुर्गा को मैसासुर मर्दनी भी कहा जाता है और इन नौ दिनों को मा के नौ रूपों में मनाया जाता है इन दिनों मा के नौ रुपो के दर्शन होते हैं नौरातर का तेवार बहुत ही श्रदा और भक्ति पूरक मनाया जाता है कहीं नौ दिन गर्बा कर मा की पूजा होती है तो कहीं ग्रेह में गट सापना करके उसकी पूजा पाट कर नौ दिन मा के नौ रुपों का स्मरण किया जाता है कुछ लोग नौ रातन में नौ दिन के लिए अन्ने का त्याग कर मा का उपवास करते हैं तो कहीं कुछ लोग पहले और अंतिन दिन का उपवास रखते हैं और मा की पूजा अर्चना कर जीवन का मोक्ष प्राप्त करते हैं तो दोस्तों ये थी मा दुर्गा की अस्तितों की कहानी अगर इन में से आपको कोई भी नई बात जानने मिली हो तो हमें कमेंट कर जरू बताए और हमाई चैनल को सब्सक्राइब कर इस वीडियो को अपने परियारों दोस्तों और रिष्टेदारों में शेर जरूर करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद